हेलो नमस्ति दोस्तो मेरे चैनल के चेन मास्टर में आज मैं आप सब्सक्राइब के लिए कि आप मिदेफ़ा भूक हो के लिए के लिए हुआ अपना जो है जो है तो मैंने लास्ट वीडियो तो यह बना जो ओनाए था निकativa का बनाऊ धाएर और बनाऊने बाहुन यह दो बड़ा है और यह दो मीडियम साइज की प्यास है और मैं यहां पे 3-4 हडी मिचली हूँ एक मैंने चोटा सा अध्रक चुक्रा लिया है आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से है मेरा एक प्तमर्च अजवाईन यह負ा च्छोटा चमर्च से मेरा जीरा है जो से तर्समिन योंज़ करते हैं जीते पतन सर्वाय हूँ यहां, पतन कको जोदई मुत वासा की मैसवाई हिसाया कता है उस्ते नहीं कि दुम एक पतन तरहा वर सिर्वायों सब्सक्राइब करते हैं तो मैं जो प्याज है उसको मैं ममी कट कर लेगी आपको बीखे कैसे मैं ममी कट करी आपको जैसे इसको कट कर लीजेगा प्याज को सब्सक्राइब कर देख करते हैं ममी किस्ता से चाज को खट कर लीजेगा आपको दिखा देती हैं ममी में सारे प्याज मिस्ता से कट करेंगी आप लोग देख सेकते हैं मैं जो प्याज उपर अच्छे से कल्ट हो चुका है और ममी इसको अच्छे से मिक्स्ट कर दिये इस तरह मिक्स्ट करने से न सब्सक्राइब भाका भाका हो जैगा इस लिए इसको हम से इसे फिर कुछोड़ देते हम रोग दियेगा इसे धोना नहीं है धो कर प्याज ररखे थे चिना खुला-खूला है तरह ना खुल गया है तो आप हम लोग इसको अच्छे से मिक्स्ट कर लिए थे हमारा प्याज को तो आप हम इसमें देंगे धन्यापता और इसके बाद हम देंगे हमारा जो मिर्च था हरी मिर्च वो देंगे कस्तूरी मेथी मैंने या पे लिया है एक चमश का असपास इसे ममी अच्छे से हाथ से मल रही है आप लोग भी ऐसे हाथ से मल के इसके डाल दीजिएगा देख सकते आप लोग कुछ इस तरह से हुआ है इसे बहुत अच्छा फलेवर आता है तो आप इसको ममी डालेगी और इसमें डालेगी हमरा जो अजवाइन था वो अजवाइन को भी हम लोग हाथ में लेके इसे मल लेंगे और पिर इसको मल के डालेंगे मलने से फलेवर अच्छा होता है जा चंदगी रहेगा वह भी निकल जाएगा नीचे का इसे खिस-खिस ने लेगा और हम लोग जो आदा घिसे आदा जो लिये थे हम लोग उसको घिस लिये है अब वह हम लोग डालेंगे और अब हमारा यहां पर है हल्दी हम लोग हल्दी डालेंगे हम लोग जो हल्दी लिये थे वो जीरा पौडर और लाल मिर्च हम लोग यह से ब डाल देंगे और अब हम देंगे बेशन बेशन आप लोग नाप के दीजिएगा कि आपको कितना पड़ेगा मैं यहां पर दो चमच बड़े चमच से दो चमच डाल रही हूं देख सकते हैं मैं चमच कितना बड़ा है अब इसको हाथ से मम्मी मिक्स करेगी बाद में नमक डालेंगे पानी नहीं देना है जरुद पड़ेगा तो पानी हम दे सकेंगे प्याज में तो पानी नहीं दिया जाता है क्योंकि आलेडी बहुत पानी छोड़ता है आप लोग देख सकते हैं ममी ने कितने अच्छी से मिक्स कर लिया है सबको अब इसमें हम लोग नमक डालेंगे नमक अपने टेस्ट का हिसाब से डालिएगा तो आप हम लोग इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से हमारा ब्यास पकोरा बनने के लिए रेडी है बस इसे हम लोग को ऑईल में फ्राइ करना है आपको इसे हाथ से ही मिक्स करना आप सोचे कि हम चम्मा से मिक्स कर ले और अच्छे से मिक्स हो जाए तो नहीं हो पाएगा आपको इसके अंदर हाथ डालना ही पड़ेगा मिक्स करने के लिए आपको देख सकते हैं कितना अच्छे से हो चुका है हमारा प्यास कप मसारा रेडी अब इससे हम लोग और में फाई करेंगे कि अच्छ प्यास का पकॉरा बनाने के लिए यहां पर एक करहा है लिए है इसके अंदर मैस तेल ढाल की हूँ और तेल को दसमेट के लिए हाई फ्लम पे गरम होने के लिए बीनेंख छोडर दिये हैं तो गरम हो गया है हमारा हमारा तील गरम हो चुका है अब मम्मी से पक्रण देख अ दाल दिये वाइक-ढ़ ले एक फट आइक देख दिन गरम है कि नहीं है कि आप लोग भी आइसे ट्राइब करके देख सकते कि आपका तेल गरम है के लिए तो मैं मुम्मी अब सब आस्ते आस्ते डाल दिये पोकॉरा कि आप लोग इसको डाल लीजिएगा तो मीडियम प्लेंपे बनाईएगा ना अब थोड़ा हाइचें तो कहाँ आप लोग चाहे तो तेल को हलका सा शेक कर सकते हैं ताकि जो हमारा पॉकॉरा है पुरा अच्छे से तेल में आ जाया जाए जैसा ममी कर दी आप लोग इसके और हम लोग फ्लेम को लोग कर देंगे लोग बनाएंगे क्योंकि है फ्रेम बनाएंगे तो हम लोग का अंदर से भी पकना चाहिए ना इसके हम लोग फ्लेम को लो किये हैं हाई फ्लेम पे बस रेड होता है पकता नहीं अच्छे से इसे लिए हम लोग फ्लेम पे इसे बनाएंगे देख सकते हैं ममी ने इसे गुसित साइट पलेट दिया है अब इसे पांच में तक ऐसी छोड़ देंगे हम लोग जब तक यह अच्छे से पक नहीं जाता तो आप लोग देख सकते हैं अच्छे से लाल हो चुका है कापी अच्छा कलर भी आया है अब इसे हम लोग एक प्लेट में निकाल लेंगे इतको जादा तेल लेता है इसलिए हम हम लोग प्लेट में एक पेपर रखें हैं आप चाहिए तो पीशू पेपर का भी यूज़ कर सकते हैं हम लोग ने इस पेपर लिए हैं तो आप देख सकते हैं कि कि तना अच्छा हुआ है अब हम लोग दूसरा बनाने स्टार्ट करेंगे फिट से हम स्टार्ट वराए है तो मम्हें अ डाल दिया आहा है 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 कुछ है कंदा है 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 करफिट आइक है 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 डाल चुक्राई तो काति अच्छा से ममी बाल चुकित तो मैंने सब डाल दिया है मुमी ने सब डाल दिया है अब इसे हम लोग लो फ्लेम पे कर लेंगे और इसे ऐसी तीन से चार मेट के लिए छोड़ देंगे पकने के लिए तो मैंने इसे तीन से चार में टाइसे रखा अब मैं इसे पलट दूँगे तो दूसा वला साइट रही है आप लगी देश सकते हैं आप लोगी मम्यों फॉलो कर ऐसे पलट सकते हैं हाँ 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 आधार कि इसे भी हम लो फ्लेम करके दो से तीन मिट तक शोड़ देंगे तो आप दो देख सकते मेरा अच्छे से हो चूका इस ब्राउनिश में हो चूका है कापी अच्छा लगा रंक लग लगॉ का लगी इसका को तो आश्ना निकाल लेंगे लेंगे रे इ तो यह हमारा पूर अच्छे से बन के रेडी हो चुका है अब मैं आपको सर्फ परके दिखाती हूं तो आप लोग देख सकते हैं मैंने इसे सर्फ किया तर्माटर सॉस के साथ आप लोग चाय तो इसे चाय के साथ खा सकते हैं इसे सर्फ किया है तो अगर आपको मन हो सर्फ आप याफ म्योनिस के साय भी खा सकते हैं, भहुत अच्छथ हैं इसे बसंच्कां अगर आपको और वीडियो अच्छ लगा हो फिर्ला स्भी किया है झाल झाल झाल